समोसे तो आपने खूब खाये होंगे भूख लगी हो या ना लगी हो एक दो समोसे तो आराम से खाये जा सकते हैं लेकिन उत्तरप्रदेश के मेरट में एक ऐसा समोसा बना है जिसको खा पाने वाला अभी तक नहीं मिल पाया है यह कोई आम समोसा है भी नहीं कि कोई भी इसे जटपट खा कर मुह पोच ले यह मेरट का खास 10 किलो वाला महा बहुबली समोसा है जिसे बनाने वाले ने यह ऐलान कर दिया है कि जो भी इसे खा लेगा उसे 71,000 रुपए कैश इनाम में दे जाएंगे 51 मिनिट में जो इसको खाएगा उसको 71,000 रुपए का नाम रखा है पहले कितना इनाम थो आपके तो पहले 8 किलो के समोसे में 51,000 रुपए का नाम था अब किसे 71,000 रुपए इसका इनाम है जो 51 मिनिट में खाएगा क्या है इस समोसे की कहानी आईए विस्तार से जानते हैं मेरट के लाल कूर्ती स्थित कौशल स्वीट्स के मालिक उजोल कौशल हमेसा कुछ अलग करने की फिराक में रहते हैं इस साल की दिवाली से पहले उन्होंने 5 घंटे लगा कर एक 8 किलो का समोसा बनवाया था और चैलेंज दिया था कि किसी ने इसे खा लिया तो उसे 51,000 रुपय का इनाम दिया जाएगा हालांकि तब भी उसे किसी ने खाने की हिम्मत नहीं दिखाई रविवार को उन्होंने चुनोती थोड़ी और कठिन कर दी और इस बार दुकान पर 10 किलो का समोसा बनवा दिया उजवल कोशल ने दावा किया कि यह देश का सबसे बड़ा समोसा है और जो भी इसे 50 मिनट में खा लेगा उसे 71,000 रुपय का इनाम तुरंट दे दिया जाएगा लेकिन अभी तक कोई वीर इस समोसे को खाने की चुनोती स्विकार नहीं कर पाया है दुकान संचालक उजवल कोशल बताते हैं कि 8 किलो का यह समोसा बनाने में उन्हें 5 घंटे लगे थे 10 किलो का समोसा बनाने में भी टाइम प्रोसेस लगबग वही होता है बस थोड़ा बनाने की टाइमिंग बढ़ जाती है उन्होंने बताया कि इस समोसे को बनाने में तकरीबन 6 घंटे का समय लगा समोसे को तलने और फिलिंग तयार करने में ही ज़्यादा वक्त लगता है इस समोसे को कड़ाही में घी में छोड़कर दो अन्यकारिकर उपर से गर्म तेल डालते हैं तब जाकर यहां बन पाता है इस समोसे की खासियत इसका बजन है जो 10-11 किलो का बजन है यह इंडिया लाजेस समोसा बना है जो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा समोसा है अभी तक इस बड़ा समोसा किसी ने नी बनाया गया है यह मेरे पास ओटर आया है बर्डे का यह यह नौड़स आये स्पेशल ओडर दिया था नहने दो दिन पहले तो यह केक की जगा यह समोसा काटेंगे एक मन में चाहत थी मन में चाहत थी प्रेड ना थी कि बेरेट बास ओटर के लिए कुछ करा जाए कुछ अलग से तो समोसे को ठाया गया, समोसे को अपना वो करा तो समोसे को लेकर हमने इंडिया लाजेस समोसा इसका रखा है जिसका नाम मावाव वाली समोसा रखा गया है उजोल के बड़े भाई शुवम कहते हैं कि 8 किलो का समोसा हमने 5 किलो आलू में तयार किया था उसी से हमने एवरेज निकाला 10 किलो के समोसे में 4 किलो आलू के मसाले भरे गए हैं इसमें मटर, पनीर, काजू और किश्मिस भी डाले गए हैं इसका वाज़न 10 से 11 किलो का आएगा और इसके अंदर आलू, डाइफूर्स, पनीर बगएरा है और इसकी जो मैदा के लिए यह चार से 4.5 किलो का सबेट है और जो इसके अंदर शटफिंग आलू की है, वो 6.5-7 किलो का सबेट होगा और लिए कितना इनाम है इसका आए